हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। मैं निशांत फिर से आपके लिए लेके आया हूं हमारा Current Affairs का सेशन, जिसमें हम 30 बेहतरीन Current Affairs के सवालों को करते हैं, साथ में आपके साथ व्याख्या को करते हैं और इस तरीके से व्याख्या करते हैं कि आप एग्जाम से पहले नहीं भूल सकते। आप एग्जाम में ये Current Affairs के क्वेश्चन को आप सही कर ही के आइएगा। आप जानते हैं कि Aspirants Live दो बेहतरीन बैच, जो कि बीएसएससी के लिए योगदान बैच और बिहार दरोगा के लिए महाशक्ति बैच लॉन्च कर चुका है। और ये इसका जो कोर्सेस है, ये कोर्सेस मात्र आपको दो सौ निन्यानवे रुपए में, आपने सही सुना, मात्र 299 में ये कोर्स अवेलेबल है। आप प्ले स्टोर से Aspirants Live को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो कोर्सेस होगा वो आपका बाइलिंगुअल में कोर्सेस है, ढेर सारा पीडीएफ है, एक्सपर्ट टीचर है और बेहतरीन टीम है। और इसमें पीडीएफ के साथ तो आपका क्वेश्चन आंसर है, एमसीक्यू है, पीवाईक्यू है और बहुत सारे आपको सुविधाएं और बहुत सारे कंटेंट आपको मिलेंगे यहां पर। तो हम शुरू करते हैं अपना Current Affairs का हमारा सेशन। हमारा जो पहला सवाल है वो सवाल देखिएगा कि राष्ट्रीय कैडेट कोर, जिसको हम जानते हैं एनसीसी के रूप में, है ना, राष्ट्रीय कैडेट कोर ने हाल ही में राष्ट्रव्यापी पुनीत सागर अभियान की श्रृंखला में जल निकायों को प्लास्टिक मुक्त, देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एनसीसी नेशनल कैडेट कोर, जैसे आप जानते हैं नेशनल कैडेट कोर ने क्या किया, हाल ही में राष्ट्रव्यापी पुनीत सागर अभियान, मतलब सागर को स्वच्छ करना है, इसी श्रृंखला में काम किया है कि प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए स्वच्छता अभियान का शुरुआत किया है। अब वो भी कौन से राज्य से किया है, मध्य प्रदेश शहर से। और मध्य प्रदेश में कहां शुरू किया गया है कि पानी जो जल निकाय होता है, कोई भी, चाहे पोखर हो, तालाब हो या किसी तरह का, उसको प्लास्टिक मुक्त बनाना है। अगर ये प्लास्टिक मुक्त बना हमारा जल निकाय तो पीने का पानी दूषित नहीं होगा और जो एक्वेटिक एनिमल्स है, जो जल में रहने वाले जीव जंतु है, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा होगा। तो ये शुरू किया गया है भोपाल से। कहां से? भोपाल से। मध्य प्रदेश की जो राजधानी है भोपाल से, वहां ये कार्यक्रम की शुरुआत करी गई है। अब हम देखते हैं अपने दूसरे सवाल को। हमारा दूसरा सवाल है, हिमालय पर्वत की प्रकृति को बचाने और बनाए रखने के लिए प्रत्येक वर्ष हिमालय दिवस कब मनाया जाता है? देखिए हिमालय, हिमालय पर आज बहुत सारी सारे लोग जो है वो जाते हैं एक्सपीडिशन करने, मतलब वहां जाते हैं आ, अपने एडवेंचर्स को पूरा करने के लिए, और साथ में ले जाते हैं ढेरों कचरा। जो कचरा इतना हो चुका है कि साथ में एक और हिमालय कचरा का खड़ा हो जाएगा, इतना कचरा वहां पर पैदा कर रहे हैं। तो इसको बचाने के लिए एक मुहिम चलता है, हर वर्ष हम मनाते हैं उस डे को। तो वो डे होता है हर वर्ष 9 सितंबर का। कौन सा डे होता है वो? हर वर्ष 9 सितंबर का वो दिन होता है।
ये एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, टू द पॉइंट क्वेश्चन है। ये एग्जाम में पूछा जाने का संभावना बहुत ज्यादा है क्योंकि हिमालय बहुत ही महत्वपूर्ण हमारे देश के लिए है। अगला सवाल हमारा, नई दिल्ली में 9 से 10 सितंबर को आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भारत के प्रस्ताव पर निम्नलिखित किसे जी ट्वेंटी के अस्थायी सदस्य, permanent member of G twenty के रूप में शामिल किया गया? देखिए, सितंबर महीने में हमारे देश में जी ट्वेंटी समिट हुआ था, देश के लिए बड़ी ही गौरव की बात थी। और इसमें जो जी ट्वेंटी था, अब से जो कहा जाएगा वो G twenty plus one, G twenty plus one, क्योंकि शामिल हुआ एक और नया देश, एक और नया देश नहीं, एक और नया देशों का यूनियन जिसको बोलते हैं African Union, African Union AU, ये शामिल हुआ जी ट्वेंटी में, जबकि जो अब जी ट्वेंटी वन भी कहा जाने लगा है। कौन शामिल हुआ है? अफ्रीकन यूनियन जी ट्वेंटी में शामिल है। पहले 19 देश थे, साथ में एक था यूरोपियन यूनियन, अब जुड़ गया अफ्रीकन यूनियन, तो हो गए हम 21। अगला सवाल हमारा, हाल ही में मोरक्को में आए विनाशकारी भूकंप जिसमें हजारों लोगों की जान गंवा दिया, जिसमें कहां आया? मोरक्को में। अफ्रीका का देश है मोरक्को, वहां तूफान आया, तूफान नहीं वहां भूकंप आया और उसमें हजारों लोगों ने अपनी जान गंवा दी। उसकी तीव्रता रिक्टर स्केल पर कितनी थी? देखिए, भूकंप की तीव्रता को मानते हैं हम जो आपको रिक्टर स्केल है उस पर मानते हैं रिक्टर स्केल। तो जो तीव्रता थी, जितना इंटेंस ज्यादा तीव्रता होगी उतना ज्यादा लोग का जान जाएगा, उतना ज्यादा विनाशकारी विध्वंसक होगा ये हमारा जब भूकंप आता है तो। तो ये जो मोरक्को में आया था उसका स्केल था 6.8, ये एग्जाम में याद रखिए। अगर 6.8 से लाखों लोगों की जान जा सकती है तो इमेजिन कीजिए 8 या 9 पर पहुंचने के बाद अगर वो सिर्फ 5 सेकंड के लिए वो भूकंप रहा, 5 सेकंड तक स्टेबल रहा, तो बड़े-बड़े देश, चाहे कोई भी देश हो, चाहे देश की जितनी आबादी, उस देश का उतना क्षति हो सकता है। आप किसी तरह का बिल्डिंग बनाइए, भूकंप रोधी बनाइए, लेकिन अगर 8-9 से ऊपर अगर उसका तीव्रता रहा भूकंप का और 5 से 10 सेकंड तक भी भूकंप आ गया तो वो सब धराशायी हो जाएगा। तो मोरक्को में जो आया जिसने लाखों लोग, हजारों लोग की जान ले ली, वो रहा हमारा 6.8 का। अगला सवाल हम देखते हैं।
सितंबर 2023 में भारत और निम्नलिखित किस देश के बीच भारत की यूपीआई और फोन पे से लेन देन की डिजिटल पेमेंट सर्विस शुरू हुई? देखिए डिजिटल युग शुरू हो गया है। डिजिटल युग में पेमेंट भी अब डिजिटल थ्रू करते हैं, जो कि ट्रांसपेरेंट होता है, पारदर्शी होता है। और भारत ने यूपीआई और फोन पे के द्वारा लेन देन का एक नया श्रृंखला शुरू किया है, वो किया है नेपाल के साथ। हमारे छोटे से मुल्क पड़ोसी देश नेपाल के साथ शुरू किया है ये श्रृंखला। अगला सवाल हमारा, भारतीय वायु सेना और ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया की सह मेजबानी में 25 से 26 सितंबर 2023 को भारत ड्रोन शक्ति 2023 भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहां हो होने की योजना है? ये हो चुका है, ये डेट जो ये है ये हो चुका है। तो ये कहां हुआ है? एग्जाम में पूछेगा कि ये कहां घटना घटी है, ये जो घटना है वो कहां घटी है? तो ये जो घटना है, ये जो वहां पर जो ड्रोन का साथ में शक्ति जो प्रदर्शन किया गया है वो किया गया है हिंडन एयरफोर्स। कहां किया गया है? हिंडन एयरफोर्स का स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। कहां पड़ता है? उत्तर प्रदेश में पड़ता है हिंडियन हिंडन एयरफोर्स स्टेशन, जहां पर भारतीय वायुसेना और साथ में ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया का एक ज्वाइंट आयोजन किया गया था। अब आते हैं हम अगले सवाल पर। हाल ही में पर्यावरण पर 19वां अफ्रीकी मंत्री स्तरीय सम्मेलन निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित किया गया? देखिए कहां पे, पर्यावरण पर 19वां मंत्री स्तरीय सम्मेलन, क्योंकि पर्यावरण जो क्लाइमेट चेंज है वो काफी तेजी से बदल रहा है और काफी तेजी से ये विनाश लेके भी आ रहा है दुनिया भर में। फसल की उपज कम हो रही है और तापमान बढ़ते जा रहा है। तो ये जो हुआ था वो हुआ था अदिस अबाबा में। कहां हुआ था? अदिस अबाबा, याद रखिएगा कहां हुआ था? अदिस अबाबा में हुआ था। अगला सवाल, निम्नलिखित में से अमेरिका के किस राज्य की असेंबली में हाल ही में जाति भेदभाव विरोधी बिल पारित किया गया? क्या किया गया? एंटी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन बिल पेश किया गया, वो भी अमेरिका के राज्य के असेंबली में। तो वो कौन सा राज्य था? वो था कैलिफोर्निया। कौन था? कैलिफोर्निया। हमारा अगला सवाल हम देखते हैं, हाल ही में केंद्रीय समुद्री मात्स्यिकी अनुसंधान संस्थान central marine fisheries research institute ने के वैज्ञानिकों ने निम्नलिखित में से किस मछली के संपूर्ण जीनोम को डिकोड करने में सफलता हासिल किया? देखिए, अभी तक ह्यूमन का जो डीएनए है उसका डिकोडिंग किया जा रहा था डीएनए का, अब मछलियों का भी किया जा रहा है। उससे बहुत सारे बायोलॉजिकल बहुत सारे जो है वो लाभ हैं, इसी वजह से यहां पर किया जा रहा है। तो वो कौन सी मछली है जिसका ये जीनोम डिकोडिंग किया गया? तो वो मछली है इंडियन ऑयल सार्डिन। कौन सी मछली है? Indian oil sardine. इसका किया गया जीनोम को डिकोडिंग किया गया। ये एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है, बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन देखिएगा आपको नजर आएगा, ये क्वेश्चन को पूछा गया है। अगला सवाल हमारा, भारत सरकार सरकार द्वारा नव भारत साक्षरता कार्यक्रम न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए साक्षरता सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? देखिए, भारत में न्यू लिटरेसी प्रोग्राम, अब एक प्रोग्राम लाया गया भारत सरकार के द्वारा जिसमें 15 वर्ष से आयु के ऊपर जो भी लोग होंगे, उन जो नहीं पढ़ पाए उनको शिक्षित करने का एक सरकार का बेहतरीन मुहिम है। और इसी मुहिम के तहत साक्षरता सप्ताह जो हमारा हमारे देश में मनाया गया वो मनाया गया है 1 सितंबर से लेकर 8 सितंबर तक। न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम, जिसमें 15 वर्ष से ऊपर जो भी व्यक्ति जो पढ़ नहीं पाए, जो पहले प्रौढ़ शिक्षा या वयस्क शिक्षा का माध्यम था, उसको बदल के कर दिया गया न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम। तो कौन सा तिथि को मनाया गया यह सप्ताह? 1 से 8 सितंबर को मनाया गया यह सप्ताह। प्राकृतिक आपदाओं और संकटों के दौरान चिकित्सा देखभाल और सहायता प्रदान के लिए भारत द्वारा विकसित दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल को क्या नाम दिया गया? देखिए, प्राकृतिक आपदाएं हो या संकट हो, सबसे पहले जरूरत पड़ता है फर्स्ट एड का, जिसको बोलते हैं प्राथमिक उपचार। और ये उपचार भारत में दुनिया का पहला भारत ऐसा देश बना है जो पोर्टेबल हॉस्पिटल, पोर्टेबल मतलब क्या होता है, जिसको आसानी से लोग कैरी कर सके, आसानी से उसको ले जा सके, वो बनाया गया। उसका नाम रखा गया है आरोग्य मैत्री क्यूब। छोटा सा बॉक्स जैसा है जिसमें हॉस्पिटल से जुड़ी हुई जितनी फैसिलिटी हो सकती है उसको उसमें डाला गया है। नाम क्या रखा गया है? आरोग्य मैत्री क्यूब। अगला सवाल हमारा, हाल ही में किस मिनी रत्न सार्वजनिक उपक्रम को नवरत्न का दर्जा दिया गया? अब देखिए ये मिनी रत्न होता क्या है ये और ये नवरत्न क्या होता है। मिनी रत्न, नवरत्न और एक होता है महारत्न। सरकार की, भारत सरकार की जितनी भी कंपनी है, जैसे एलआईसी, जैसे ओएनजीसी, जैसे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, ऐसी कोई भी कंपनी जो है उनको तीन कैटेगरी में बांटा गया है। तीन नहीं समझिए, चार कैटेगरी में बांटा गया। पहला पहला कैटेगरी का नाम है महारत्न, दूसरा है नवरत्न कंपनी, तीसरा है मिनी रत्न कंपनी जिसमें कैटेगरी वन होता है, और मिनी रत्न में कैटेगरी टू होता है। मिनी रत्न में कैटेगरी वन होता है और मिनी रत्न में कैटेगरी टू होता है। इस तरीके से चार भाग में बांटा गया है। तो ये कंपनी पहले मिनी रत्न में थी, मिनी रत्न में थी, उसको ये कंपनी अब नवरत्न में आ गई। मतलब देखिए मिनी रत्न या नवरत्न या महारत्न, इसको स्टेटस देने का, दर्जा देने का कारण यह है कि कंपनी कितना टर्नओवर कर रही है, कंपनी का कितना प्रॉफिट है और कंपनी सरकार को कितना टैक्स पे कर रही है। इसी हिसाब से कोई भी कंपनी भारत सरकार की वो नवरत्न, मिनी रत्न और महारत्न में गिनती होती है। तो कौन सी कंपनी अभी जो मिनी रत्न थी और नवरत्न में आ गई है, तो वो जो है राष्ट्रीय केमिकल और फर्टिलाइजर, राष्ट्रीय केमिकल एवं फर्टिलाइजर्स लिमिटेड। क्या है? राष्ट्रीय केमिकल एवं फर्टिलाइजर्स लिमिटेड है ये कंपनी का नाम, राष्ट्रीय chemical and fertilisers limited RCFL, ये है कंपनी का नाम, जिस जो थी मिनी रत्न कंपनी और बन गई है नवरत्न कंपनी। अगला सवाल हमारा, क्रिकेट की दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेट खिलाड़ी डैनियल मैकगेही निम्नलिखित किस देश की ओर से क्रिकेट खेलती है? देखिए क्रिकेट में भी आप ट्रांसजेंडर आने लग गए और ट्रांसजेंडर को दुनिया के बहुत सारे देशों ने उनको मुख्य धारा, समाज के मुख्य धारा में आने के लिए अवसर प्रदान किया है। ये अवसर थोड़ा स्लो है, ये अवसर इतना तेजी से नहीं मिल रहा है, लेकिन जहां अवसर मिल रहा है ट्रांसजेंडर पीपल काफी तेजी से उस सेक्टर में आगे बढ़ रहे हैं। तो इसी कदम में बढ़ाते हुए पहली ट्रांसजेंडर जो क्रिकेट खिलाड़ी डैनियल मैकगेही, जो कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में आगे आ गई है, वो कौन से देश से खेल रही है? तो वो देश है कनाडा। वो देश है कनाडा।
हमारा अगला सवाल है, हाल ही में क्लाइमेट फुटबॉल कप का आयोजन किया कहां किया गया? फुटबॉल कप, वो भी कौन सा? क्लाइमेट फुटबॉल कप, वो किया गया है लेह में, जो लद्दाख की राजधानी है लेह, तो वहां किया गया क्लाइमेट फुटबॉल कप का आयोजन। स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री क्या नाम था? आर के शनमुगम चेट्टी, आर के शनमुगम चेट्टी, जो कि पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे, कि प्रतिमा का अनावरण केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल द्वारा तमिलनाडु के किस शहर में किया गया? जो हमारे पहले फाइनेंस मिनिस्टर थे, पहले वित्त मंत्री थे, उनका एक मूर्ति का एक अनावरण किया गया, जिसको बोलते हैं उद्घाटन किया गया, वो किया गया केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा, और वो तमिलनाडु के किसी शहर में किया गया। वो शहर कौन सा है? चेन्नई, मदुरई, तिरुचिरापल्ली और कोयम्बटूर। तो वो शहर हमारा है ऑप्शन डी कोयम्बटूर, जहां पर जहां पर ये उद्घाटन किया गया। कौन सा है? कोयम्बटूर है। अगला सवाल हमारा, एक दिवसीय क्रिकेट इतिहास की पारी के लिहाज से सबसे तेज 19 शतक लगाने वाले बल्लेबाज निम्नलिखित में से कौन से हैं? देखिए क्या है, वनडे क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज 19 शतक लगाने वाले बल्लेबाज निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो वो है बाबर आजम, जो कि पाकिस्तान के वहां के कैप्टन भी हैं बाबर आजम, और अभी वर्ल्ड कप में हम उनको खेलते देख भी रहे होंगे। मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का इकहत्तरवां संस्करण मिस वर्ल्ड 2023 को भारत के किस शहर में आयोजित किया गया था? ये जायगा नहीं किया गया था। तो ये जो शहर था जहां मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता हुआ था, जिसका इकहत्तरवां संस्करण हुआ था, वो हुआ था भारत की के देश के सबसे सुंदर शहरों में एक श्रीनगर में। क्या हुआ था? श्रीनगर में, जो कि पूरा बर्फीली वादियों से घिरा हुआ शहर है श्रीनगर। लंबे समय तक कोलन और लीवर कैंसर की समस्या से जूझ रहे निम्नलिखित किस देश के पूर्व क्रिकेटर कैप्टन हीथ स्ट्रीक का 49 इयर्स की उम्र में अवस्था में निधन हो गया। ये जो क्रिकेट खिलाड़ी हैं काफी बेहतरीन क्रिकेट खिलाड़ी थे, और साथ ही साथ 1999 के वर्ल्ड कप में और 1996 की वर्ल्ड कप में भी इन्होंने बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाया, इन्होंने बहुत सारा अच्छा खेला था। तो ये थे जिम्बाब्वे के पूर्व कैप्टन। कौन थे? जिम्बाब्वे के पूर्व कैप्टन थे हीथ स्ट्रोक, हीथ स्ट्रीक थे ये जिम्बाब्वे के पूर्व कप्तान। आप लोगों में से बहुत सारे जो लोग पुराने अगर क्रिकेट को देखते होंगे तो इनको कभी ना कभी आपने देखा होगा, ये काफी बेहतर खेलते थे।
बाद में फिर जिम्बाब्वे में कुछ पॉलिटिकल सिचुएशन चेंज हुआ, वहां की टीम अब शामिल नहीं होती है वर्ल्ड कप में। लेकिन 2003 तक वहां की टीम ने, 2003 में तो इवन वहां की टीम ने कुछ मैच को वहां पर होस्ट भी किया था वर्ल्ड कप में। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा भारत के किस शैक्षणिक संस्थान को मानित विश्वविद्यालय यानी डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा प्रदान किया? मतलब भारत सरकार के द्वारा कौन से शैक्षणिक संस्थान को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया? तो वो दिया गया है हमारा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, जिसको हम लोग बोलते हैं प्यार से एनसीईआरटी। और एनसीईआरटी के बिना बच्चों का, छात्रों का और यहां तक कि टीचरों का भी पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला पूरा नहीं होता है या अधूरा रह जाएगा जब हम एनसीईआरटी नहीं पढ़ेंगे। तो ये संस्था है एनसीईआरटी को दिया गया डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा। अगला सवाल हमारा, वर्ष 2023 में 4 से 17 सितंबर तक IWF world weight lifting championship 2023 का आयोजन निम्नलिखित में से कहां किया गया था? कौन सा वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप का जो आयोजन है वो किया गया था रियाद में। कहां किया गया था? रियाद में ये किया गया था। हमारा अगला सवाल हम देख रहे हैं यहां पर, मालाबार अभ्यास में कौन सी दो नौसेनाएं भाग लेती है? कौन सी दो नेवी फोर्सेस हैं जो कि मालाबार अभ्यास में भाग लेती है? तो वो देश है भारतीय सेना और अमेरिकी नौसेना, भारतीय नौसेना और अमेरिकी नौसेना, इंडियन नेवी, इंडियन नेवी और यूएसए की नेवी, ये दोनों जो लेती है कौन से? मालाबार युद्ध अभ्यास में ये दोनों देश भाग लेती है। अब आते हैं हम अगले सवाल पर। हमारा अगला सवाल है, भारत के पहले थ्री डी कंक्रीट मुद्रित डाकघर भवन का उद्घाटन कहां किया गया था? देखिए, भारत के पहले थ्री डी कंक्रीट मुद्रित डाकघर का जो उद्घाटन है, थ्री डी से प्रिंट के बना है ये, मतलब हाईली टेक्नोलॉजी ये यूज किया गया है, वो बना है टेक्नोलॉजी के ही शहर बेंगलुरु में। कौन सा शहर? तकनीकी शहर बेंगलुरु में ये बना है थ्री डी कंक्रीट मुद्रित डाकघर भवन, थ्री डी से बना है ये। मतलब सोचिए कि इसमें ह्यूमंस बीइंग ज्यादा नहीं इन्वॉल्व हुए हैं, ये बना है थ्री डी मशीन से बना है।
हाल ही में हाल ही में रॉबर्ट फीको किस यूरोपीय देश के चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बने हैं या प्रधानमंत्री बने हैं? क्या बने हैं? यूरोपीय देश के प्रधानमंत्री चौथी बार, और नाम क्या है? रॉबर्ट फीको। तो ये बने हैं स्लोवाकिया के। कहां के बने हैं? स्लोवाकिया के ये बने हैं चौथी बार पीएम, मतलब काफी अच्छा काम कर रहे होंगे ये वहां पे। हमारा अगला सवाल है, हाल ही में कौन वनडे विश्व कप में सबसे तेज शतक 40 बॉल में लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं? देखिए वनडे विश्व कप में जो चल रहा है उसमें सबसे तेज शतक सबसे तेज शतक 40 बॉल में लगाने वाले बल्लेबाज जो बने हैं वो बने हैं ग्लेन मैक्सवेल। और बहुत सारे लोग आप जो देख भी रहे होंगे आप, तो ये सब लोग जो है उनके बड़े फैन भी हुआ करते हैं, चाहे वो किसी देश से अलग देश से है, भारत से नहीं है फिर भी, क्योंकि बेहतरीन जो प्लेयर है वो वो, वो दुनिया को अपना फैन बना लेते हैं। जैसे देखिए आप विराट कोहली, भले ही वो भारत के प्लेयर है लेकिन उन्होंने दुनिया के लोगों को अपना फैन बना रखा है। ऐसे ही ग्लेन मैक्सवेल काफी पॉपुलर प्लेयर है पूरे क्रिकेट कम्युनिटी में और क्रिकेट से बाहर भी। पीएम विश्वकर्मा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? देखिए अगर हम यहां जातिगत बात करें तो ओबीसी जो एक कम्युनिटी है हमारे देश में, जिसको बोलते हैं अदर बैकवर्ड क्लासेस, उसमें दो तरह के लोग होते हैं ओबीसी कम्युनिटी में। पहले वो लोग जिनके पास जमीन जायदाद माने की संपत्ति काफी ज्यादा होती है, और दूसरे वो लोग जो किसी न किसी के पारंपरिक कारीगर के रूप में वो या शिल्पकार के रूप में या किसी चीज को बनाना के रूप में वो काफी आ, आ, दक्ष होते हैं। जैसे मान लीजिए सुनार जो लोहे का, जो सोने का काम करते हैं, या फिर लोहार जो लोहे से बहुत सारा चीज बनाते हैं, या जो पीतल का बर्तन बनाते हैं, या फिर जो बढ़ई का काम करते हैं, लकड़ी का काम करते हैं, कारपेंटर, ऐसे वो लोग हाथ से बड़े दक्ष होते हैं, बहुत बेहतरीन काम करते हैं। तो उन्हीं के लिए सरकार का जो योजना है पीएम विश्वकर्मा योजना, जिसमें सरकार उनको लोन प्रोवाइड करती है और वो जो लोन का इंटरेस्ट है काफी कम इंटरेस्ट है, और उससे पारंपरिक कारीगर जो है और शिल्पकार को है वो समर्थन मिलता है और अपने बिजनेस को वो नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा सकते हैं। तो क्या है पीएम विश्वकर्मा योजना का मुख्य उद्देश्य? कि जितने भी पारंपरिक कारीगर और शिल्पकार योग है उनका समर्थन करना, यह है पीएम विश्वकर्मा योजना। और यह कब शुरू हुआ था? यह शुरू हुआ सत्रह सितंबर को, और कब? 2023 में, इसी वर्ष यह शुरू हुआ है सत्रह सितंबर के दिन में, जो कि प्रधानमंत्री का भी बर्थडे था उस दिन। हमारा अगला सवाल हम देखते हैं।
भारत और कौन सा देश फ्यूचर आईसीटी, क्या नाम है? फ्यूचर आईसीटी और फ्यूचर मोबाइल टेक्नोलॉजी और डिजिटल शिक्षा में डिजिटल साझेदारी के लिए सहमत हुए हैं। मतलब टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफी आगे बढ़ने के लिए भारत और किसी यूरोपियन कंट्री या फिर ऑस्ट्रेलिया, कोई भी कंट्री जो साथ में सहयोग किया है वो किया है फिनलैंड ने। किसने किया है? फिनलैंड ने, जो कि फ्यूचर आईसीटी, फ्यूचर मोबाइल और फ्यूचर डिजिटल शिक्षा के लिए ये काम करने के लिए एक समझौता हुआ है भारत और फिनलैंड के बीच में। एक राष्ट्र एक चुनाव की संभावनाओं का पता लगाने के लिए केंद्र सरकार ने निम्नलिखित किसकी अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति का गठन किया है? यह गठन हो चुका है। देखिए, देश में अभी हम जानते हैं कि हमारे देश में दो तीन राज्य में चुनाव होने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण जो राज्य है वो मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है। इसके अलावा भी कुछ राज्यों में चुनाव है। तो हमारे देश में चुनाव का सीजन सालों भर चलते रहता है, क्योंकि बहुत ज्यादा राज्य हैं। दो केंद्र शासित प्रदेश से है जहां चुनाव होता है, दिल्ली और पौंडीचेरी में। अब शायद आगे जाने वाले समय में जम्मू कश्मीर में भी होगा। तो चुनावी मौसम को कम करने के लिए सरकार की एक योजना है केंद्र सरकार की, जिसमें एक समय में सारी चुनाव को करवा लिया जाए। तो इसके लिए, और ये इसमें बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स आएगा, इसमें कुछ <coughs> परेशानियां भी आ सकती हैं। तो इसी संभावना को पता लगाने के लिए हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। और इस समिति में आठ सदस्य थे, जिसमें एक सदस्य थे कांग्रेस के विपक्ष के नेता, जो कि उनका नाम है, बंगाल से आते हैं, और उन्होंने फिर अपना नाम वापस ले लिया। तो इसके फिलहाल जो अध्यक्ष है वो अध्यक्ष है रामनाथ कोविंद। कौन है? रामनाथ कोविंद इसके अध्यक्ष हैं। डूरंड कप 2023 की ट्रॉफी विजेता टीम कौन सी है? डूरंड कप जो होता है वो होता है फुटबॉल के लिए। कौन सा होता है ये? ये होता है फुटबॉल के लिए, डूरंड कप फुटबॉल के लिए। इसमें विजेता 2023 का कौन है? विजेता, तो विजेता कौन है? वो है मोहन बगान। कौन है? मोहन बगान, जो काफी बेहतरीन टीम है। आप लोगों ने इसका नाम सुना ही होगा, मोहन बगान की टीम ये काफी बेहतरीन टीम है जो कि इस बार की डूरंड कप 2023 की विजेता बनी है। हमारा अगला सवाल हम देखते हैं जो उनतीसवां सवाल है। हाल ही में भीषण तूफान साउला के कारण निम्नलिखित किस महत्वपूर्ण व्यापारिक शहर की हवाई उड़ानें, स्कूल, कॉलेज और वित्तीय संस्थान बंद कर दी गए? तूफान का नाम है साउला और दुनिया का एक महत्वपूर्ण व्यापारिक शहर, उसका हवाई अड्डा, स्कूल, कॉलेज और वित्तीय संस्थान बंद कर दिया गया। वो शहर था हांगकांग। कौन सा शहर था? वो शहर था हांगकांग।
जो कि साउला टाइफून, तूफान साउला की वजह से ये शहर थोड़ा डिस्टर्ब हो गया। अब है खाद्य मानक संस्था food safety and standard authority, food safety and standard authority ने, जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं हम लोग, F S S A I ने बिहार के किस रेलवे स्टेशन को उच्च गुणवत्ता युक्त खानपान सेवा मुहैया कराने के लिए बेहतरीन रेलवे स्टेशन का पुरस्कार प्रदान किया? ये बड़ी ही गौरव की बात है भारत के लिए भी और हमारे बिहार के लिए भी कि किसी रेलवे स्टेशन को खानपान, उच्च गुणवत्तापूर्ण खानपान मुहैया जो प्रदान करने के लिए ये पुरस्कार मिला है। साफ सफाई का भी और गुणवत्तापूर्ण क्वालिटी वाला खाना वहां मिलता है, तो वो है बिहार का पटना का अपना राजेंद्र नगर स्टेशन। कौन सा स्टेशन? राजेंद्र नगर स्टेशन। जो बिहार के लोग हैं, खासकर जो छात्र हैं, यहां से कई बार उन्होंने ट्रेन को पकड़ा होगा, तो ये मिला है बिहार के राजेंद्र नगर स्टेशन को, पटना के राजेंद्र नगर टर्मिनल को मिला है ये पुरस्कार, जो कि उन गुज जो कि ये खान पान में काफी गुणवत्ता मेंटेन करता है। तो आपने देखा कि कैसे 30 क्वेश्चंस को आसानी से समझा के, कुछ बता के, साथ में डिस्कस करके आसानी से आपको याद कराने की कोशिश करी गई है। तो ये कोशिश हमारा लगातार बना हुआ है। आप हमारे पेड कोर्स को भी ले सकते हैं, काफी कम रेट में है और काफी अच्छा कंटेंट है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।